Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं लेके आई वेजिटेबल प्लांट्स का update. यहाँ पे हमारी कैबेज है जो काफ़ी अच्छे से ग्रो हो रहे हैं, हेल्दी हेल्दी, लेकिन अभी इनमें टाइम लगेगा। और यहाँ पे एक कैबेज में मुझे काफ़ी सारे पेस्ट दिख रहे हैं, तो इसको मैं अब जल्दी से नीम ऑयल का स्प्रे कर दूँगी ताकि अगर ये ठीक होना होगा तो ठीक है, नहीं तो मैं इसे निकाल दूँगी ताकि बाकी के जो मेरे हैं इन्फेक्टेड ना हो। यहाँ पे कॉलीफ्लावर्स काफ़ी हेल्दी हेल्दी ग्रो हो रहे हैं, आप देखिए। यहाँ पे एक ग्रो बैग में मटर का प्लांट लगा हुआ है और जिसमें अभी फ्लावरिंग और फ्रूटिंग स्टार्ट हो गई है। मटर मैंने और भी जगह लगाए हैं। और यहाँ पे एक ये मूंगरे का प्लांट निकल आया है, मैंने रेडिश के डाले थे, उसमें से एक ये मूंगरे का निकल आया है। और ये फर्स्ट टाइम ही मैं इनको ग्रो होने दे रही हूँ और जैसा होगा देखूँगी। यहाँ पे बैंगन है, बैंगन के कुछ सैपलिंग्स मैं लेके आई थी, वही लगाए। और यहाँ पे भी, यहाँ पे देखिए ये तेज पत्ते का प्लांट है और इसकी मैंने प्रूनिंग कर दी थी, तो इसमें अब न्यू न्यू जो लीव्स आई हैं वो काफ़ी खूबसूरत सी green green sorry pink colour की आई हैं। और यहाँ पे जो है ये पर्पल वाले मिर्च का प्लांट है, प्लांट काफ़ी छोटा है, उस अकॉर्डिंग इसमें जो है मिर्च काफ़ी अच्छी बनती रहती है। और यहाँ पे बैंगन के कुछ प्लांट है जिनको मैंने प्रून कर दिया है, काफ़ी ओल्ड हो गए थे। यहाँ पे भी अगेन कॉलीफ्लावर्स है, एक बकेट में मैंने लगाए हुए हैं एक एक प्लांट। और यहाँ पे भी बैंगन का प्लांट है जिसकी मैंने प्रूनिंग कर दी है और इसमें भी अभी फ्लावरिंग स्टार्ट होगी दोबारा से। यहाँ पे कुछ ग्रीन अनियंस मैंने लगा रखे हैं। यहाँ पे मिर्च के प्लांट से मैं डेली नीड के हिसाब से हार्वेस्टिंग लेती रहती हूँ, जब भी मुझे नीड होती है मैं यहाँ से ले लेती हूँ मिर्च। और यहाँ पे देखिए चने हैं ग्रीन वाले, और ये मैं इनकी जो है दो स्टिक हार्वेस्ट कर चुकी हूँ। काफ़ी मीठे चने बन रहे हैं, काफ़ी टेस्टी लग रहे थे, काफ़ी अच्छे लगे मुझे इन्हें ग्रो करना। और यहाँ पे देखिए स्ट्रॉबेरी में अभी फ्रूटिंग आना स्टार्ट हो गई है। तो जो इस स्ट्रॉबेरी के प्लांट है ना, इनको किस तरह से रिपोर्ट करना होता है, किस तरह से फर्टिलाइज़र देना है और किस तरह की मल्चिंग मैंने की है, ये मैंने एक शॉर्ट वीडियो में शेयर किया हुआ है। तो मैं शॉर्ट वीडियो में काफ़ी कुछ शेयर करती रहती हूँ। अगर आप ने नहीं देखे मेरी शॉर्ट वीडियो तो आप चैनल पे विज़िट करके वॉच कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी मटर है, इसमें अभी दाने बनने लगे हैं। तो मटर के जो प्लांट है मैंने काफ़ी जगह ग्रो कर रखे हैं। यहाँ पे ये कॉलीफ्लावर जो कि थोड़ा पिंक पिंक सा हो गया है और साइड में एक और ग्रो हो रहा है। यहाँ पे भी कुछ मूली के प्लांट थे, कुछ काफ़ी कुछ मूलियाँ मैं हार्वेस्ट कर चुकी हूँ। हर चीज़ का वीडियो नहीं बना सकते, जब हम हार्वेस्ट करते हैं तो काफ़ी कुछ चीज़ें हम ऐसे भी ले लेते हैं गार्डन से। और मटर भी मैं यहाँ से दो बार आ, कुछ कुछ बच्चों ने हार्वेस्ट करे हैं, जब वो टेरेस पे आते हैं खेलते हैं तो वो तोड़ के खाते हैं। और यहाँ पे भी कॉलीफ्लावर है जो कि मैं हार्वेस्ट करूँगी, लेकिन हार्वेस्टिंग का वीडियो मैं शॉर्ट वीडियो में डालूँगी। तो अगर आप हार्वेस्टिंग वॉच करना चाहते हैं तो वो शॉर्ट वीडियो वॉच करिएगा। और यहाँ पे भी देखिए मटर कितने अच्छे से बन रहे हैं। तो मटर अगर आप ग्रो करना चाहते हैं तो उसके लिए आठ दस प्लांट लगा लीजिए, तो काफ़ी अच्छी आपको एक टाइम की जो हार्वेस्टिंग है वो मिल जाएगी। एक टाइम पे जैसे आप पूरी उसकी सब्ज़ी बना सके इतनी आपको हार्वेस्टिंग मिल जाएगी, क्योंकि अच्छे से ग्रो हो रहे हैं। देखिए यहाँ पे भी हैं। तो कुछ में दाने आ गए हैं, कुछ में नहीं आए हैं। तो आपको इस तरह से ना अगर प्लानिंग करके आठ दस प्लांट लगा लेते हैं तो मटर की अच्छी हार्वेस्टिंग जो फ्रेश मटर आपके ऑर्गेनिक मटर रेडी हो सकते हैं। यहाँ पे भी टमाटर है, गुच्छे में रेडी हो रहा है और ये मेरा थोड़ा सा एक यहाँ पे डैमेज हो गया, एक इसका स्टेम जब कलर हो रहा था गार्डन में तो यहाँ वहाँ ग्रो बैक करने की वजह से ये थोड़ा सा डैमेज हो गया। अभी देखूँगी मैं, अगर वो सही से ग्रो नहीं हुआ तो मुझे उसे काटना ही पड़ेगा। तो इस तरह से इसमें जो है प्रॉब्लम आ गई है और यहाँ पे भी देखिए मटर है। तो कुछ में फ्रूटिंग अभी स्टार्ट नहीं हुई है। यहाँ पे भी कुछ कॉलीफ्लावर या कैबेज के हैं और ये टमाटर मैंने और भी लगाए। टमाटर की मेरी काफ़ी सारी सैपलिंग्स रेडी है जो कि मुझे ट्रांसप्लांट करनी है, लेकिन टाइम ही नहीं मिला। यहाँ पे कुछ हमारे बीट रूट्स है, इसके पत्ते काफ़ी अच्छे ग्रो हो रहे हैं, लेकिन अभी नीचे बीट रूट बने नहीं होंगे। तो मैं थोड़ा वेट कर लेती हूँ इन्हें निकालने के लिए। और आगे कुछ फिर से कैबेज के सैपलिंग्स हैं। कैबेज और कॉलीफ्लावर मैंने काफ़ी जगह पे इस बार लगाए हैं, लेकिन अभी अच्छे से रेडी नहीं हुए। ये जो बाद में मैंने सैपलिंग्स लगाए थे, ये मेरा पपाया का प्लांट अभी रिसेंटली मैंने रिपोर्ट करा और ये वाला जो है, ये मेल वाला है तो इसे मैंने काफ़ी टाइम पहले रिपोर्ट करा था। और इसमें जो पॉट में जो है क्योंकि ये मेल है, इसमें से फ्रूटिंग तो आएगी नहीं तो इसके पॉट में मैंने यहाँ पे कॉलीफ्लावर और पालक के सीड कुछ डाले थे, वो भी ग्रो हो रहे हैं साथ साथ यहाँ पे जो है मैरीगोल्ड काफ़ी अच्छे से ग्रो हो रहे हैं। तो winter प्लांट्स पे भी मैं अलग से जल्दी से ओवरव्यू जल्दी जल्दी लेने, लेके आने वाली हूँ, क्योंकि काफ़ी अच्छे फ्लावर्स मेरे गार्डन में खिलना स्टार्ट हो गए हैं। तो दोस्तों, आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं और चैनल अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन क्लिक करिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिले। आप मेरी शॉर्ट वीडियो ज़रूर चेक करिएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा और बताइएगा कि कैसे लगी आपको। Okay friends, bye, happy gardening.